Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं फिर से एक नया रिव्यू वीडियो लेकर के आई हूँ जो है Kojivit Plus Gel. तो ये रिव्यू स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को LIKE कीजिए और मेरे बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये कोजिविट की क्रीम एक मेडिसिनल क्रीम है और ये दो तीन वेरिएंट में अवेलेबल है मार्केट में, जैसे कोजिविट जेल, कोजिविट अल्ट्रा। और मैंने कोजिविट अल्ट्रा का रिव्यू वीडियो कर लिया है तो आप चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो ये जो मेरे पास है वो है कोजिविट Plus Gel और इसकी जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है octinoxate, glycolic acid, kojic acid dipalmitate, grapeseed oil, arbutin, vitamin E acetate, mulberry extract, allantoin gel. तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें यूज़ किए गए हैं जो काफ़ी इफ़ेक्टिव है हमारे स्किन के लिए। तो अगर आपको एक्ने या पिंपल्स की प्रॉब्लम है या फिर उनके मार्क्स हैं या पिगमेंटेड स्किन है, स्किन बर्न है या अर्ली एजिंग की प्रॉब्लम है, रिंकल्स हैं, तो ये सभी स्किन डिजीज़ेस में काफ़ी हेल्पफुल है। इन सब में बहुत ही अच्छे से ये वर्क करता है। ये स्किन से सारे दाग धब्बे को रिमूव करके स्किन को लाइटर ब्राइटर बनाता है, स्किन को वाइटनिंग इफ़ेक्ट प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ ये आपके डल स्किन को ग्लोइंग हेल्दी भी बनाता है, टाइटनिंग भी करता है। तो अगर आपको इसका बेस्ट रिज़ल्ट चाहिए तो आपको मिनिमम वन मंथ तक यूज़ करना होगा, तभी इसका रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। धीरे धीरे एक दो वीक में ही डिफरेंस दिखेगा। ये धीरे धीरे वर्क करता है, तुरंत से रिज़ल्ट नहीं देता है। आपको इसे अपने डेली स्किन के रूटीन में ऐड करना होगा, टू टाइम्स डेली अप्लाई करना होगा अपने फेस पे, एक बार मॉर्निंग में और एक बार नाइट में। और इसे क्लीन फेस पे अप्लाई करना है फेस वॉश करने के बाद। और एक इंपॉर्टेंट बात कि जब भी आप कहीं बाहर जाते हैं तो ये क्रीम को लगाने के बाद आपको ज़रूर से सनस्क्रीन लगाना है, क्योंकि ये क्रीम को लगाने से हमारी स्किन थोड़ी सेंसिटिव हो जाती है। तो बहुत ज़रूरी होता है कि बाहर जाने से पहले कोई भी सनस्क्रीन लगाना, इससे हमारी स्किन बिल्कुल सेफ रहेगी।
तो अब इसकी बेसिक डिटेल्स देख लेते हैं। इसकी प्राइस है थ्री ट्वेंटी फाइव रुपीज़ और क्वांटिटी है फिफ्टीन ग्राम की, तो काफ़ी एक्सपेंसिव है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा कुछ यहाँ पे डिटेल में दिया हुआ है, ये देखिए। तो अगर इसकी पैकेजिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं ये इस तरह की कार्डबोर्ड बॉक्स में आता है, पिंक और वाइट कलर में। इसे ओपन करते हैं और इसकी इनर पैकेजिंग देख लेते हैं। इसके अंदर एक यूज़र गाइड भी है, ये देखिए, जिसमें सारा कुछ डिटेल में दिया गया है। जो भी इस क्रीम में इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए गए हैं उनके बारे में डिटेल में दिया गया है, उनकी प्रॉपर्टीज़ दी गई है, किस चीज़ में ये काम करता है वो सब दिया गया है। तो आप देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं पॉज करके। और ये क्रीम इस तरह का है, छोटी सी है, ट्यूब की पैकेजिंग है। इसमें भी बेसिक इंफॉर्मेशन दी गई है, जो कार्डबोर्ड पैकेजिंग में है वही चीज़ इसमें भी है। अब इसकी टेक्सचर देख लेते हैं। ये देखिए, वाइट कलर की क्रीम है और कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक है, ये देखिए। और ये क्रीम बहुत ही अच्छे से स्प्रेड हो जाती है, ये देखिए। और अच्छे से लग जाने के बाद ये बिल्कुल भी स्टिकी सा फील नहीं होता है, बिल्कुल लाइट वेट है। और इसकी फ्रेगनेंस मेडिसिनल जैसी स्मेल है, उतनी अच्छी फ्रेगनेंस नहीं है। हो सकता है कि आपको इसकी फ्रेगनेंस पसंद ना आए, बट ओवरऑल ये प्रोडक्ट अच्छा है। तो ये था मेरा रिव्यू ये प्रोडक्ट को लेकर। I hope कि मेरा रिव्यू पसंद आया होगा, और अगर आपको आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर LIKE करें, शेयर करें और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए thank you for watching. मिलते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो पे। Take care, bye bye.